बूर्णिंग स्टूडेंट्स वेलकम टू स्रीकिष्णा उनलाइन किलासी आज हम अपना नेक्स्ट चेप्टर पढ़ेंगे रेड रूम ये एक ऐसे व्यक्ति की कहानी है डू यू बलीव इन घोस्ट वे कहता है कि आप गोस्ट में विश्वास करते हो सुपर नेच्रल है तो यह रूम है रेड रूम डारेड रूम आइकन अश्यूर यू सैड आई देट इट विल बेरी डिफिकल्ट फोर मी तो भी फ्राइटन कहता है मैं तो में पक्का विश्वास दिलाता हूं कि मुझे ड्राना बहुत मुश्किल काम है आई डू नोट बिलीव इन अगर भूत होंगे भी तो उन्हें मुझे ड्राने में बहुत महनत करनी पड़ेगे और मैं आग के समी पे अपना एक गिलास लेकर खड़ा था इट इस यूर ओन च्वाइज सैड दा मैं विद रिंकल्ट आर्म एंड गलांस एट मी हैजिटेंटल यू कहता है यह तुमारी च्वाइस है एक बुजूर्ग व्यक्ति था जिसके जुर्यां पड़ी होई थे उस मेरी तरफ उसने जैसे इस चक्कर उसने मेरी तरफ ही यह बाते हैं उसने गाई I am 28 years old and I have never seen a ghost in my life करते हैं मैं 28 साल का हूँ मैंने अपनी जिन्दगे में कभी घोष्ट नहीं देखे I simply do not believe in them said I मैं इस पर आसाने से विश्वास नहीं कर सकता इन बातों पर गोल्ड वुमेन एट स्टेरिंग हार्ड इंटू दा फायर हर पेल आइज वाइड ओपन एक बुजर्ग औरत थी उसके साथ जो आग को आग की तरफ ऐसे घुर घुर कर देख रही थी उसका चेरा पी आँके पिली थी ऐसे फाड़ फाड़ कर जैसे देखते हैं आई शी ब्रोक इन विदे मौंटेन स्टोंस जो उसने निरस्ता पूरण दिरे दिरे जैसे बोलते हैं उसने इस टोन में आवाज की बट इन आल दोस ट्वेंटी यहर्स यू हैव नेवर सीन लेकिन 28 यहर्स में उस ओरत ने का तुमने ऐसा कोई घर नहीं देखा होगा जिस तरह से यह घर है यह गर ट्रेजडी और दुखों से भरा पड़ा है I have suspected that the old people were speaking so gloomly to enhance गता है जो बुजर्ग व्यक्ती थे मैंने देखा कि वो बहुती उदासी जो माहूल की उदासी थी उसको बढ़ा रही थे और उस nature को clear nature of the house that they had been looking after जो घर का जो माहूल था जो उन्होंने कभी देखा था well I said let's see if I meet the ghost उने का चलो देखते हैं अगर मैं ghost से मिलता हूं तो क्या होता है then I heard someone entering the house तभी मैंने देखा कि कोई किसी का गर में परवेस हुआ है from his slow foot step it sounded that he was older than the two people sitting before me उसके जो पैरों के जो foot steps थे कदमों की जो आवाज थी मैंने उसके तरफ देखा जो दो लोग मेरे पास बैठे हुए थे वह उनसे भी अधिक बुजुर्ग था true enough an old wrinkled man walked into the room with the help of a crutch बुजुर्ग व्यक्ति जिसके wrinkle पड़े हुए थे चेरे के ऊपर वह कमरे में आया जो कि बैसाख्यों के साहरे आया था on one eye he wore a patch एक आंख के ऊपर उसने कपड़ा बांद रखा था in fact all three old people themselves look like ghost अखेकत में जो तीनों व्यक्ति थे वैसे दिखाई दे रहे थे जैसे उतीनों ही घोस्ट हों that is if the ghost existed their clothes manners and speech all belong to the past अगर घोस्ट होगा तो उसके चाल चलन आवाज सब कुछ कपड़े मैं तोर तरीके सभी कुछ पास्ट से संबंदी तोंगे आप प्रेजर्ट से नहीं होंगे संबंदी it is your choice dear boy said the old man one more time old man ने का ये तुम्हारी इच्छा पर निर्वर है कि तुम गोश्ट को मानते हो कि नहीं मानते हो I it is now no please tell me where is this famous infamous haunted red room where I am to spend the night I asked एता है कि आ देखते हैं लेकिन मुझे प्लीज बताईए कि वो haunted red room है वो कहां पर है जहां मुझे रात बितानी है I asked well if you are instant on doing that अगर तुम यह करने का हमें आग रेकर रहे हो पूछ बताने का कि मुझे वो घर वो कमरा बताईए you must go there alone तुम्हें वहां आकेला जाना होगा we have never had the courage to go there हमारे पास इतना सांस नहीं है कि हम वहां पर जासके जासके देर एकेंडल आउटसाइड एवाई केंडल रखी है light it to see the way और से आप अपना रास्ता है वह रैड रूम तक जाने का आप देख सकते हैं वाक अलोंग ता पैसेज तिल यू कम एक्रोस स्पाइरल स्टेरकेस आप उस रास्ते से जाओगे तो आप सामने आपके पास गुमावदार सेडियां हैं हुआ आएंगी क्लाइम एंड दैन यू विल सी ए डोर उपर चर जाना और उसके पास बाद आप एक दर्वाजा देखोगे वीच इस कवर्ड विद ग्रूइन क्लोथ जो दर्वाजा ग्रीन क्लोथ से हरे रंग के कपड़े से ढखा हुआ है एं उसके लास्ट एंड पर है फिनिश ता ओल्ड मैन ने अपनी बात खत्म करते हुए का आई वाक्ट अलोंग दार्क एंड शैडो कोरिडोर टूरीज दा रेड रूम मैं अंदेरे में उस रेड रूम तक उस कोरिडोर के साथ जो लग रहा था लास्ट में था उस तक मैं लाइगी तेंक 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 तेंक।